आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा खंड स्नातक एवं शिक्षक विधान परिषद सदस्य एमएलसी चुनाव की मतगणना के दूसरे दिन स्नातक सीट पर चौथे राउंड मतगणना के बाद समाजवादी पार्टी ने असीम यादव और भाजपा प्रत्याशी मानवेंद्र ने मैदान में वापसी कर ली है। चौथे राउंड की मतगणना तक सपा के असीम यादव को बढ़त मिल चुकी है। असीम यादव बीजेपी के मानवेंद्र से 712 वोट से आगे चल रहे हैं, जबकि तीसरे राउंड में आगे रहे निर्दलीय उम्मीदवार इंजीनियर हरिकिशोर तिवारी अब तीसरे पायदान पर है। सपा के डॉक्टर असीम यादव को पंद्रह वोट, भाजपा के मानवेंद्र प्रताप सिंह को चौदह वोट और हरिकिशोर तिवारी को तेरह वोट मिल चुके हैं। अब तक कुल तीन हजार सात सौ पचानवे मत निरस्त हो चुके हैं और अब तक पचपन हजार नौ सौ सतासी वोटों की गिनती हो चुकी है। वहीं शिक्षक सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी डॉक्टर आकाश अग्रवाल जीत गए हैं। दूसरी वरीयता में डॉक्टर आकाश को 6,690 वोट मिले हैं, जबकि भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर दिनेश वशिष्ठ को 4,319 वोट मिले। उन्होंने भाजपा उम्मीदवार दिनेश वशिष्ठ को 2,376 वोटों से हरा दिया है।
आगरा खंड स्नातक सीट की मतगणना का दूसरा दिन ये चल रहा है। लगभग 36 घंटे का समय मतगणना को हो गया है, लेकिन अभी मतगणना पूरी नहीं हुई है। कुल एक लाख सत्रह हज़ार मतों में से सत्तर हज़ार के आसपास मत गिने गए हैं, जिनमें पाँचवें राउंड तक भाजपा प्रत्याशी मानवेंद्र प्रताप सिंह ने समाजवादी पार्टी के असीम यादव पर लगभग तीन हज़ार वोटों की बढ़त बना ली है। अब देखने वाली बात यह होगी कि जब बाकी सैंतालीस हज़ार मत गिने जाएंगे तो उसमें किस प्रत्याशी को कितने मत मिलते हैं। बहरहाल मुकाबला रोचक हो चला है। तीसरे राउंड तक पिछड़ रहे मानवेंद्र प्रताप सिंह ने अचानक से बढ़त बनाई है। वहीं समाजवादी पार्टी की उम्मीदें धीमी होती चली गई हैं। पहले राउंड से दूसरे राउंड तक बढ़त बनाने वाले निर्दलीय इंजीनियर हरिकिशोर तिवारी तीसरे नंबर पर खिसक गए हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि जीत की माला किस प्रत्याशी के गले में पड़ती है। मंडी समिति से अपने साथी राहुल शांत के साथ विजय बघेल, सी न्यूज आगरा।